Hi friends, welcome back to my channel. और मेरे चैनल पे अगर आ गए हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि आप लोगों की जो छोटी छोटी हेल्प है ना, उनसे इन कैट्स की बहुत हेल्प होने वाली है। तो गाइस, मैं बात कर रही थी एक्टिंग के ही रिलेटेड है ना, तो मैं उसी को कंटिन्यू करूँगी। और अब हम चलते हैं, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि पहली बार बॉम्बे कैसे जाया जाए और मैं कैसे गई थी, ये सब मैं बताने वाली हूँ। देखिए, अगर आप दिल्ली में आपने इनफ काम कर लिया, मतलब एक दो साल आप रुक लिए और आपने थोड़े पैसे भी इकट्ठे कर लिए, जॉब करके करें या कैसे भी करके करें या नाइट शिफ्ट करके करें, पैसे तो आपको थोड़े इकट्ठे करने पड़ेंगे। मतलब राउंड ऑफ आप समझ के थे तीस से चालीस हज़ार या पचास हज़ार मान के चलो, पचास हज़ार आपको इकट्ठे आपके पॉकेट में होनी चाहिए, इतने पैसे आपको चाहिए ही चाहिए, ठीक है। अब आपने क्या करना है कि सबसे पहले तो यहीं से पता करके, कुछ ना वहाँ पे डॉमेट्रीज़ हैं बॉम्बे में जब आप जाओगे ना तो ऐसे डॉमेट्रीज़ हैं जो कि आपको तीन सौ रुपये पर डे के हिसाब से आपको, आप वहाँ रह सकते हो और बहुत आराम से जो भी अपना आपको करना है, पे, पेइंग गेस्ट ढूंढना है या कुछ भी करना है वो आप कर सकते हो। तो आपको किसी के भी ऊपर ना डिपेंड होने की ज़रूरत नहीं है कि अच्छा मेरा फ्रेंड होगा तो मैं दोस्त के पास जाऊँगा। मैं उन लोगों की बात बता रही हूँ जिनका ना कोई दोस्त है ना कोई है और उनको बॉम्बे जाना है। अगर आपका कोई फ्रेंड है वो आपको सपोर्ट करे फिर तो बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन अगर आपका कोई ऐसा नहीं भी है, कोई रिलेटिव या अगर कोई भी ऐसा नहीं है, तो आपने क्या करना है, आपने वहाँ पे डॉमेट्रीज़ होती हैं वहाँ पे पता करना है और वहाँ पे रहना शुरू कर देना है। अब ये है कि ऑडिशंस कैसे कैसे होते हैं। देखो, दो जगह हैं जहाँ पे ऑडिशन सबसे ज़्यादा लिए जाते हैं। एक है आराम नगर पार्ट वन और पार्ट टू दोनों, दूसरा है ये चार बंगला म्हाड़ा, है ना। तो बहुत पास है, अगर आप अंधेरी वेस्ट में ही रहते हो तो अंधेरी वेस्ट के एरिया में ही है। तो उन जगहों को आपने क्या करना है, एक्सप्लोर करना स्टार्ट कर देना है। आपको कोई कांटेक्ट नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, आप बस अपना एक्सप्लोरेशन जारी रखिए, समझे। तो आप वहाँ पे देखो नॉक टू नॉक करना पड़ेगा आपको, नॉक नॉक करना पड़ेगा और लोगों से आपको पूछना पड़ेगा कि यहाँ पे ऑडिशन चल रहे हैं कि नहीं चल रहे हैं। मैं मानती हूँ कि नाइन्टी परसेंट जगहों से आपको रिजेक्ट किया जाएगा अगर आप लड़के हो तो। लड़कियाँ अगर हैं तो रिजेक्शन नहीं होगा, मोस्ट ऑफ द टाइम आपका ऑडिशन ले लिया जाएगा। और क्योंकि लड़कियों की कमी भी होती है ना मार्केट में और डिमांड भी बहुत होती है, तो इसलिए गर्ल्स का ऑडिशन, गर्ल्स को तो कोई प्रॉब्लम होगी ही नहीं काम ढूँढने में। अगर आप बॉय हैं तो ऑफ कोर्स आपको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो सकती है, लेकिन क्या करें यार, स्ट्रगल तो यही है ना फिर। और इस तरह से आपने करना है। अब दूसरी चीज़ आपने जो करनी है, दूसरी चीज़ आपने ये करनी है कि जी, जो भी टीवी सीरियल्स आ रहे हैं ना, टीवी सीरियल्स आ रहे हैं, ठीक है, उनके प्रोडक्शन हाउस उन दिए हुए रहते हैं। जैसे आपने अनुपमा है ना, अनुपमा आपने टाइप किया गूगल में, तो आप जब उसका विकीपीडिया पेज देखोगे तो वहाँ पे उसका प्रोडक्शन हाउस भी मेंशन होगा कि हाँ ये प्रोडक्शन हाउस है या ये प्रोड्यूसर कर रहे हैं। अब आपने वो प्रोडक्शन हाउस गूगल पे गूगल पे डाल के आपने वो प्रोडक्शन हाउस सर्च कर लेना है, ठीक है। जब आप प्रोडक्शन हाउस सर्च करेंगे तो आपको उसका एड्रेस, लोकेशन वगैरह मिल जाएँगे। मोस्टली होता है कि उनमें एक आ, क्या कहते हैं, लैंडलाइन दिया होता है, आप लैंडलाइन पे फ़ोन करके भी पूछ सकते हो, नहीं तो एड्रेस दिया होता है, डायरेक्टली आप वहाँ चले जाइए और वहाँ पे उनसे पूछ लीजिए कि क्या कोई ऑडिशन हो रहा है नहीं हो रहा है। नाइन्टी परसेंट जो आ, ये होते हैं ना अपने सीरियल्स, उसमें ऑडिशन चलते ही रहते हैं, मतलब कंटिन्यूशन में चलते रहते हैं वहाँ पे, तो आपको मोस्टली ऑडिशन के लिए आपको कॉल आ जाएगा। आ, अब आपने ऑडिशंस के लिए कर लिया। हाँ, आ, जो ये सावधान इंडिया, क्राइम तक और ये जो दबंग है, दबंग शायद एक चैनल है, दब, दंगल चैनल है, है ना, तो इनके प्रोडक्शन हाउसेस में प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा रहती है होने की, क्योंकि उनको रोज़ नए नए आर्टिस्ट की ज़रूरत होती है, तो इन पे आप ज़्यादा फोकस करना। सावधान इंडिया बहुत सारे प्रोडक्शन हाउसेस कराते हैं, एक प्रोडक्शन हाउस नहीं कराता, तो वो आप ध्यान से देख लेना कि कौन-कौन से प्रोडक्शन हाउसेस हैं। फिर आपके ना धीरे-धीरे वहाँ पे दोस्त भी बनते चले जाएँगे, तो उनसे पूछना शुरू कर दीजिए कौन से व्हाट्सअप ग्रुप्स होते हैं, कुछ एक्टर्स व्हाट्सअप ग्रुप्स होते हैं, उनको आप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे ऑडिशंस की कॉल्स और कहाँ पे ऑडिशन चल रहा है वो सब आना आपको पता चलता रहेगा। तो ये तरीके से आपने, अगर आप बिल्कुल ज़ीरो से हो तो आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, आप बहुत आराम से वहाँ पे बहुत अच्छा कर सकते हो। लेकिन आपने एक चीज़ ध्यान रखनी है जो कि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि ऑडिशन आपने तभी देना है जब आप पूरी तरह से केपेबल हो जाओ। मतलब आपने गंदा ऑडिशन जाके नहीं देना है, क्योंकि आप चाहे दो या तीन दिन में एक ऑडिशन दो, पर वही ऑडिशन अगर आपने बहुत अच्छे से दे दिया ना, आपकी एक्टिंग भी परफेक्ट है, आपके लुक्स भी परफेक्ट है, सब कुछ परफेक्ट है, बल्कि मैं तो बोलूँगी परफेक्ट बन के ही दिल्ली जाना है, समझे आप। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये परफेक्ट बन के ही आपको जाना है।
Hi friends, welcome back to my channel. अगर मेरे चैनल पे नए हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना, क्योंकि आपकी हेल्प से ही इन कैट्स की हेल्प होने वाली है।
अगर आपकी, बल्कि जब आप दिल्ली से ही बॉम्बे जा रहे हो ना, तो पहले ही अपने आप को एकदम परफेक्शन में करके जाओ।
तो तो फ्रेंड्स, आज मैं फिर से आपके साथ हूँ और मैं आज लेकर आई हूँ, हम एक्टिंग का ही एक सीरीज़ स्टार्ट किया था तो वो चला रहे थे।
परफेक्शन मतलब एक्टिंग में परफेक्शन देखो कभी भी नहीं हो पाएगा, कभी होगा कभी नहीं होगा, लॉन्ग टाइम लग जाएगा। लेकिन जो परफेक्शन आपकी बॉडी में आ, मतलब कि आप बॉडीली जैसे अपनी फिटनेस पे ध्यान दें, ये नहीं कि पेट निकला हुआ है, ये नहीं कि मतलब बालों पे ध्यान ही नहीं दिया, बाल पूरे उड़ गए, ये सब नहीं होना चाहिए, समझ गए।
तो आ, मैंने सोचा कि एक आ, आपको ये तो मैंने बता दिया था कि एक्टिंग पहला मॉडलिंग वर्क आपने कैसे ढूंढना है। अब मैं आपको बताती हूँ कि दिल्ली के अंदर कास्टिंग काउच होता है कि नहीं होता है।
तो ये अच्छे से आपने बन के जाना है। बॉडी भी इतनी नहीं बनानी कि बिल्कुल वो ऐसे मोटे मोटे लग रहे हैं, फिर आप लिमिटेड हो जाओगे ना कुछ कैरेक्टर्स के लिए, समझ गए।
दिल्ली के अंदर कास्टिंग काउच बहुत तगड़े तरीके से होता है, बहुत गंदे तरीके से होता है। और कास्टिंग काउच का मतलब मैं ये नहीं कह रही हूँ आपको कि आ, किसी डायरेक्टर प्रोड्यूसर ने आपको बोला कि हम काम दे देंगे उसके साथ सो जाओ।
तो ये सब चीज़ें आपने पहले से ही प्रिपेयर करके जानी है और बहुत अच्छे से जाके अगर आपको ठीक ठाक डायलॉग बोलना आता है ना तो काम चल जाएगा, आपको काम मिलना शुरू हो जाएगा और एक्टिंग आप धीरे धीरे करते करते ही सीखते हो।
वो वो कास्टिंग डायरेक्ट वो कास्टिंग काउच वाले की बात नहीं कर रही हूँ। प्रॉपर वहाँ पे इस तरह के रैकेट्स चलते हैं जो कि मीडिया इंडस्ट्री के स्पेशली वुमेंस को टारगेट करते हैं और प्रोस्टिट्यूशन की तरफ जो है उन्हें धकेलने की कोशिश करते हैं।
उसका कोई ऐसा रूल रेगुलेशंस नहीं है, ठीक है? तो ये सब आपने कर लेना है और इस तरह से आपकी बॉम्बे की जर्नी बहुत अच्छे से शुरू हो सकती है।
ये दिल्ली में बहुत धड़ल्ले से चल रहा है।
नाइन्टी परसेंट लोग यही गलती करते हैं, प्रिपेयर नहीं होते बिल्कुल भी।
पोर्नोग्राफी ये सारी चीज़ें। मैं आपको एक इंसिडेंट बताती हूँ।
मतलब कि या तो एक्टिंग अच्छी होगी तो बॉडी अच्छी नहीं होगी, बॉडी अच्छी होगी तो एक्टिंग अच्छी नहीं होगी।
हम लोग एक ऑडिशन के लिए गए। आ, मेरी मेरी फ्रेंड थी और मैं थी, दोनों ऑडिशन के लिए गए।
तो ये सब में फिर वो रिजेक्ट होते चले जाते हैं और पचास ऑडिशन आपको देने पड़ेंगे।
तो मेरी फ्रेंड पहले गई, तो जो ऑडिशन से बाहर आई ना तो she was just trying to say something to me, ठीक है।
इसलिए बस चाहे एक audition दो, पर वो ऑडिशन इतना परफेक्ट होना चाहिए कि आपको सेटिस्फेक्शन मिले और सामने वाला भी सेटिस्फाई हो जाए कि हाँ इसने बहुत अच्छा ऑडिशन दिया है।
तो मुझे समझ नहीं आया, मैं फिर मैं चली गई अंदर, मेरा नंबर था। वहाँ पे जाके वो लोग बोलते हैं कैमरे के सामने खड़े होके हम कैमरा ऑन करेंगे और आप ना ऐसे रिएक्ट करना, आपका रिएक्शन कैसा होगा कि अगर आपको कोई छेड़ रहा है और तो तो आपका रिएक्शन कैसे होगा और आपको अच्छा लग रहा है।
तब अगर आप इस तरह का इस तरीके से चलते हैं जैसे मैं बता रही हूँ, आपका बहुत जल्दी किसी ना किसी अच्छी जगह पे सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें मुझे बतानी थी आपको और मुझे लगता था ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और बेस्ट ऑफ लक।
तो ये बोल रहे थे कि वो उस पर करो। अब ये मेरे से तो हुआ नहीं, तो मैंने मना कर दिया, मैं आ गई।
मुझे लगता है कि काफ़ी हद तक मैंने अब उस चीज़ों के बारे में बता दिया है आपको।
अब ये उस समय हमें बात समझ में नहीं आई कि ये क्या क्या एक्चुअली चल रहा था।
अब मैं थोड़ा सा और आपको बताऊंगी कि वहाँ पे रहने का हिसाब किताब कैसे करना है, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताती हूँ।
ये बहुत सालों बाद जाके समझ में आया कि एक्चुअली में वो लोग क्या कर रहे थे, इस तरह लड़कियों को बुला के Audition करके they were actually trying to record those videos and then they can keep, कि मतलब वो जो पोर्नोग्राफिक साइट्स होती हैं उन पे डालने के लिए, उन पे बेचने के लिए।
तो best of luck for your journey. और अगर मेरे चैनल पे हो और पूरा देखा है तो सब्सक्राइब ज़रूर करना यार, है ना, लाइक ज़रूर करना, शेयर ज़रूर करना। और मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye.